और आपको cricket match के कुछ ऐसे बेतरीन फिल्डरों से रूबरू करवाने वाले हैं जिनके जैसे फिल्डिंग देखकर आपके भी होश जरूर उट जाएंगे और दोस्तों इस वीडियो को end तक जरूर देखना क्योंकि वीडियो के end में आप जस फिल्डर को देखेंगे उसकी फि करते हैं अपनी वीडियो की तरफ लेकिन दोस्तों आगे वीडियो शुरूर करने से पहले अगर आपको भी match देखना पसंद है तो वीडियो को like जरूर कर दें सुरेश रैना दोस्तों सुरेश रैना के गिंती हमेशा से ही भारत के बहतरीन फिल्डोस में होती रही है उन्होंने कई मौकों पर अपनी फिल्डिंग के बलबुते match को नया मोर दिया है और फिर चाहे हम अंतराश्ट्रिय मैचों की बात कर लें या IPL की बात करें दोस्तों इस से फुर्ट को देखिए और बस देखते रहें क्योंकि इस से बेहतर दुरिश शायद ही आपको देखने को मिले एक वक्त पे तो ऐसा लग रहा था कि गेंद मककलम की पहुँच से बहुत दूर जा चुकी है लेकिन जिस तरह से सही वक्त पर मकलम ने उचाल मारी और बाउंडरी लैन के कुछ ही इंच अंदर इस गेंद को रोका वो सिर्फ इन ही के बस की बात है दोस्तों ऑस्ट्रेलियाई टीम की फील्डिंग हमेशा सही वर्ल्ल क्लास रही है तपी तो इस टीम ने क्रिकेट में इतने सालों तक राच गया और इस टीम की फील्डिंग में धेरो द्रिश आपको देखने को मिल जाएंगे जो आपको तालिया बजाने पर मजबूर कर देंगे लेकिन ये द्रिश जरूर कुछ खास है क्योंकि यहाँ पर दो फील्डिरों ने मिलकर एक चौका जाने से रोका है कपिल देव अपको सुनकर थोड़ी हैरानी भी हो सकती है कि उस दौर में जहाँ फील्डिंग को इतना महत्व नहीं दिया जाता था तब कि जमाने में कपिल देव ने शानदार प्रयास करके अपटी टीम के लिए कम से कम इस मौके पर दोरन जरूर बचाये थे अब देख सकते हैं कि गेंद कपिल देव से कितनी दूर थी और एक वक्त तो ऐसा लग रहा था कि कपिल देव इस दूरी को कवर नहीं कर पाएंगे लेकिन जिस तेजी के साथ कपिल देव ने अपने कदम गेंद की तरह बढ़ाए वो देखने लायक है पकिस्तान और श्रिलंका के बीच खेले जा रहे है एक मैच में श्रिलंका के फील्डर एरांगा ने बाउंडरी लाइन पे जो शांदार फील्डिंग का नमूना पेश किया है तो सच मुच काबले दारीफ है और उन्होंने छे रनों के लिए जाती हुई गेंद को लपक कर बाउंडरी के इस तरह फेक दिया था और टीम के लिए दो बेशकीमती रन जरूर बचाये थे लिडिया ग्रीनवे दोस्तों फील्डिंग के उधारन सर्फ मेंस क्रिकेट में ही देखने को नहीं मिलते हैं बलकि विमन क्रिकेट में भी आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा जो आपको तालिया बजाने पर मजबूर कर देगा और ऐसा ही वाक्या भारत और उस्ट्रेलिया के मैच में हुआ जिसमें उस्ट्रेलिया ए खिलाडी ग्रीन वे ने जिस तरह से गेंद को रोक के दिखाया वो असंबब तो नहीं था लेकिन असंबब के बहुत करीब था तो क्यों दोस्तों इन फील्डर्स में से आपको किस क्रिकेटर की फील्डिंग सबसे ज्यादा अच्छी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी और भी इस तरह की वीडियोज आपको मिलती रहें सबसे पहले धन्यवाद